तो जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों मैं बताने वाला इस वीडियो में, यदि आपका खाता किसी भी बैंक में है तो यदि आप ATM Card बनवाना चाहते हैं तो दोस्तों आप कैसे बनवा सकते हैं और कैसे उसका अप्लीकेशन लिखेंगे, तो मैं आपको एक एक स्टेप बताने वाला हूं। जिस तरह से मैं बताऊंगा दोस्तों आपको कोई भी ऐसा नहीं बताएगा, तो आप लोग बने रहिएगा, तो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों बहुत सारे लोग परेशान होते हैं और ATM बनवाने के लिए क्या नहीं करना पड़ता है। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ सिंपल सा तरीका आपको कैसे ATM बनवाना है। तो फिलहाल कुछ करना नहीं है आपको, उसी तरह से आपको एक अप्लीकेशन लिखना है जिस तरह से मैं बताऊंगा। लिख करके आपका जो है आसानी से ATM मिल सकता है, ना ही आपको किसी के पास जाना है। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारी समस्या दूर हो जाएगा। तो इसलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं कि आपको अप्लीकेशन कैसे लिखना है, आपका खाता किसी भी बैंक में हो, क्योंकि दोस्तों आजकल ATM बहुत ज़रूरी होता है हर किसी के पास। तो दोस्तों सिंपल तरीका है, तो आप लोग बने रहिएगा। तो सीधा चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं किस तरह से आपको अप्लीकेशन लिखना है। तो चलते हैं, दिखाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए दे रहा है ATM Card के लिए application, application form ATM card in Hindi, यानी कि आपको ATM बनवाना है तो आपको यही अप्लीकेशन लिखना है। क्या लिखा हुआ है तो मैं आपको एक बार पढ़ करके बता दे रहा हूँ किस तरह से आपको लिखना है। तो सब कुछ लिखा हुआ है और कुछ ऑप्शन इसमें भरना रहेगा, तो जैसा कि आप लोग नोट करना चाहते हैं तो नोट कर लीजिएगा। तो दोस्तों यह अप्लीकेशन आप लिख करके किसी भी बैंक खाते में देख सकते हैं और आसानी से आपका जो है ATM Card मिल जाएगा। तो मैं बताना चाहूँगा, ये देखिए सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक महोदय, उसके बाद आपको बैंक का नाम, पता सब कुछ लिखना है आगे लिख करके। उसके बाद आप विषय में डाल दीजिएगा ATM Card बनवाने हेतु आवेदन पत्र। दोस्तों विषय का मतलब ये है, यदि आप विषय में जो चीज़ डालेंगे वही आपका हाईलाइट होता है, यानी कि विषय का मतलब आप किस विषय में अप्लीकेशन लिखे हुए हैं। विषय का मतलब यही दर्शाता है यदि आप ATM बनवाना चाहते हैं या ATM ब्लॉक कराना चाहते हैं या मोबाइल नंबर लिंक करवाना चाहते हैं, तो दोस्तों यही सब दर्शाता है। तो विषय बहुत ज़रूरी है लिखना आपको। विषय में आपको लिख देना है ATM Card बनवाने हेतु आवेदन पत्र। दोस्तों ये देखिए महाशय लिखा है, इसके जगह पे आप महोदय भी लिख सकते हैं। तो उसके बाद नीचे आते दिखाते हैं, देखिए सबने निवेदन है कि मेरा नाम, यानी कि आपका जो भी नाम है, अमरजीत, अमर, राम, श्याम, जो भी आपका नाम है आप अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद मैं आपके बैंक का एक धारक हूँ, खाता संख्या मेरा, यानी आपको यहाँ अपना खाता संख्या डालना है। आपका जितने भी अंक का खाता नंबर है तो यहाँ आपको लिखना है। उसके बाद ये देखिए महोदय मुझे पैसे लेने देने में परेशानी होती है, इसलिए मैं इस समस्या का समाधान हेतु अपने खाते का ATM Card बनवाना चाहता हूँ। उसके बाद नीचे आते हैं, अतः महोदय मेरा निवेदन है कि आप मेरे खाते का ATM Card प्रदान करने की कृपा करें, जिसके लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा। तो दोस्तों इतना ही आपको लिखना है। उसके बाद धन्यवाद लिख देना है। उसके बाद ये देखिए कुछ ऑप्शन है, तो आपको ऐसे ही लिखना है। उसके बाद दोस्तों ये देखिए जो इस प्रकार से लिखा हुआ है तो आपको ऐसे ही लिखना है। तो यहाँ आपका नाम, यानी आपका नाम जो भी है, जैसे श्याम है मेरा नाम, तो मैं यहाँ श्याम लिख दूंगा। उसके बाद मैं अपना खाता नंबर लिख दूंगा। उसके बाद दिनांक लिख दूंगा, जिस डेट में मैं जमा करूंगा वह दिनांक रहेगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर रहेगा। उसके बाद यहाँ आपका हस्ताक्षर रहेगा। तो दोस्तों इतनी ही चीज़ें आपकी रहेगी और आपका अप्लीकेशन कंप्लीट हो गया है। जैसे ही आप लिख चुके होंगे आप जा कर के सीधा बैंक में जमा कर दीजिए। दोस्तों आपका ये अप्लीकेशन स्वीकार कर लिया जाएगा बैंक के माध्यम से, तो आपका ATM जल्द से जल्द मिल जाएगा। तो फिलहाल मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको सब कुछ अच्छे से बताया है और आपको कुछ भी कहीं से डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको अच्छा से अच्छा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूं। तो फिलहाल यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। वीडियो में बस इतना ही और चलते हैं अगली वीडियो, मिलते हैं अगली टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।